Hello friends, welcome to Watcher Addictive. हाजिर हूँ आपके लिए एक नए वीडियो के साथ। आज हम एक्सप्लेन करने वाले एक साइंस फिक्शन मूवी को जिसका नाम है Womb, जो साल दो हज़ार दस में रिलीज हुई थी, जिसे डायरेक्ट किया था बेनेटेक फ्लीगॉफ ने। और बात करें इसकी I M D B rating के बारे में जो है six point four out of ten star. चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मूवी के स्टार्ट होते ही हमें एक औरत बीच पर बैठी दिखाई देती है। वह कहती है, तुम दूर चले गए हो लेकिन तुम मुझसे दूर नहीं गए हो। तुमने जाते जाते जो मुझे गिफ्ट दिया है वह मुझे बहुत पसंद है। तभी हम देखते हैं कि ये औरत प्रेग्नेंट है और आगे हमें एक छोटी लड़की खड़ी दिखाई देती है जिसका नाम रेबिका है और उसके साथ उसका दोस्त भी होता है जिसका नाम टॉमी होता है। आगे हमें रेबिका अपने घर पर बेड पर लेटी हुई दिखाई देती है। तभी वहाँ टॉमी आता है। फिर वह दोनों बीच पर खेलने चले जाते हैं। अगले दिन वह हमें टॉमी के घर पर दिखाई दी जाती है जहां वह सो रही होती है। टॉमी पास में बैठा होता है। तभी टॉमी के डैड आते हैं और कहते हैं रेबिका के डैड का कॉल आया है, लेकिन रेबिका सो रही होती है जिस वजह से वह उसे वहीं पर रुकने के लिए कहते हैं। जब टॉमी के डैड चले जाते हैं तभी रेबिका उठ जाती है। तभी हमें पता चलता है वह दोनों झूठ बोल रहे थे। अगले दिन सुबह हम देखते हैं वो दोनों साथ में सो रहे होते हैं। फिर वह साइकिल लेकर बीच पर चले जाते हैं। आगे वह दोनों एक स्नेल को देखते हैं और उसी के बारे में सोचते हैं। टॉमी कहता है ये कितना अकेला है, इसने दुनिया भी नहीं देखी होगी, मैं इसे कल बीच पर ले जाऊंगा। तभी रेबिका कहती है मैं कल यहाँ से जा रही हूँ, मेरी मॉम की जापान में नई जॉब लग गई है, अब मुझे जाना होगा। और ये कहकर वह चलने लगती है। तभी टॉमी उसके पास जाता है और उसे किस कर लेता है, पर वो वहाँ से चली जाती है। आगे हमें रेबिका नहाती हुई दिखती है। तभी उसको टॉमी का कॉल आता है। रेबिका कहती है हम शाम को छः बजे जा रहे हैं, तुम आओगे ना? तभी नेटवर्क में प्रॉब्लम आ जाती है और कॉल कट जाती है। आगे हमें रेबिका अपने दादाजी के साथ टॉमी का इंतज़ार करते हुए दिखती है, पर वो नहीं आता, जिस वजह से वो वहाँ से चले जाते हैं। आगे हमें बारह साल बाद की कहानी दिखाई दी जाती है। रेबिका टोक्यो से वापस अपने घर आती है। फिर वह टॉमी की मॉम से जाकर मिलती है। तभी उसे पता चलता है टॉमी अब यहाँ नहीं रहता, पर वो उनसे उसका पता ले लेती है। फिर वह उस पते पर जाती है। जब वो घर के अंदर जाती है तब वहाँ उसे एक लड़की दिखाई देती है जिसका नाम रोज़ होता है। तभी पीछे से आवाज़ आती है, तुम कौन हो? और वहाँ टॉमी होता है। फिर वो एक दूसरे को पहचान लेते हैं। आगे जब वो बात कर रहे होते हैं वहाँ रोज़ भी होती है जो उन्हें देखकर वहाँ से चली जाती है। फिर रेबिका वहाँ से चली जाती है। तभी टॉमी हमें रेबिका के घर के बाहर खड़ा हुआ दिखाई देता है। तभी वहाँ रेबिका आती है। फिर वो दोनों बीच पर चले जाते हैं। तभी रेबिका कहती है वो लड़की कौन थी? फिर टॉमी कहता है मैं उसे नहीं जानता, हम कल पहली बार मिले थे। तभी वो अपने कपड़े उतारकर बीच पर नहाने चला जाता है। आगे वो दोनों जब साथ में डिनर कर रहे होते हैं तभी टॉमी उसे अपने बचपन वाला स्नेल दिखाता है और वो कहता है तुम्हारे जाने के एक साल बाद ये मर गया, लेकिन मैंने अभी तक इसे संभाल कर रखा है। फिर वो दोनों बातों ही बातों में रोमांटिक हो जाते हैं और सेक्स करते हैं। फिर वो दोनों हमें बीच पर दिखाई देते हैं। तभी टॉमी कहता है मैं दो दिन के लिए बाहर जा रहा हूँ। रेबिका कहती है मैं भी तुम्हारे साथ चलूँगी।
लेकिन टॉमी मना कर देता है। फिर जब वह टॉमी के घर होते हैं, टॉमी कहता है मैंने एक कंपनी को अपने जेनेटिक सैंपल दिए हैं, उनका कहना है मैं मरने के बाद फिर से ज़िंदा हो सकता हूँ। फिर टॉमी उसे अपने पाले हुए कॉकरोचेस दिखाता है। फिर वो दोनों उन्हें केला खिलाते हैं। अगले दिन वो दोनों काम के लिए घर से निकल जाते हैं। जब वो आगे जाते हैं तभी रेबिका कहती है मुझे वॉशरूम जाना है। टॉमी अपनी कार को सड़क के साइड पर रोकता है। जब रेबिका कार से उतर कर जा रही होती है फिर उसे पीछे से आवाज़ आती है। फिर वो कार में आकर बैठ जाती है। तभी हम देखते हैं सामने टॉमी की लाश पड़ी हुई है। दरअसल टॉमी के कार से उतरते ही एक दूसरी कार से टक्कर हो गई थी, जिसकी वजह से उसकी मौत हो जाती है। आगे हमें दिखता है रेबिका उस स्नेल को डिब्बे से निकालती है। तभी वहाँ उसे एक चिट्ठी मिलती है जिसमें लिखा होता है मैं तब तक तुम्हारा इंतज़ार करूँगा जब तक मैं ज़िंदा हूँ। फिर वो लैपटॉप पर टॉमी की फ़ोटोज़ देखती है। आगे हमें रेबिका बीच पर दिखती है और वो टॉमी के जैसी ही हरकतें कर रही होती है। फिर वो हमें टॉमी की कब्र के पास दिखाई देती है। आगे हमें रेबिका के घर पर टॉमी के मॉम डैड दिखते हैं। तभी रेबिका उन्हें उस लैब के बारे में बताती है और कहती है टॉमी फिर से ज़िंदा हो सकता है। तभी टॉमी की माँ कहती है मेरा बेटा कोई जानवर नहीं है जिसे हम कब्र से निकालें। रेबिका उन्हें मनाने की कोशिश करती है पर वो वहाँ से चले जाते हैं। आगे हम देखते हैं कि टॉमी के डैड रेबिका को जेनेटिक सैंपल देते हैं। तभी रेबिका कहती है क्या हम यहाँ से दूर चले जाएं, पर टॉमी के डैड उसे मना कर देते हैं और कहते हैं हम अगले हफ्ते यहाँ से जा रहे हैं। आगे हमें वो उस जेनेटिक लैब में देखती है जहाँ उसका इलाज हो रहा होता है। फिर हमें रेबिका प्रेग्नेंट दिखाई देती है। तभी उसका ऑपरेशन होता है और एक बेबी जन्म लेता है। आगे हमें दिखता है वह अपने तीन साल के बच्चे को लेकर बीच पर घूम रही है। रेबिका ने उसका नाम टॉमी ही रखा है। वह इसे टॉमी की तरह ट्रीट करती है। फिर हम देखते हैं टॉमी पाँच साल का हो चुका है। तभी टॉमी पूछता है मेरे डैड कहाँ हैं। तभी रेबिका कहती है कि पाँच साल पहले उसके डैड की एक कार एक्सीडेंट में मौत हो चुकी है। आगे वो दोनों हमें साथ में घूमते हुए दिखाई देते हैं। टॉमी उसे पोएम सुना रहा होता है। फिर वो दोनों साथ में नहाते हुए दिखाई देते हैं। अगले सीन में हमें दिखता है टॉमी अपने दोस्तों के साथ खेल रहा होता है। उनके साथ एक छोटी लड़की भी होती है। तभी वहाँ रेबिका आती है और उस लड़की से कहती है अगर तुम चाहो हमारे घर पर आकर खेल सकती हो, पर वो लड़की मना करके वहाँ से चली जाती है। तभी टॉमी कहता है उसके शरीर से बहुत गंदी बदबू आ रही थी। आगे हमें रेबिका अपने पड़ोसियों के साथ दिखाई देती है। तभी एक औरत पूछती है तुमने उस लड़की को अपने घर पर खेलने के लिए क्यों बुलाया? अगर तुम्हें पता ना हो तो मैं तुम्हें बता दें कि वह लड़की एक क्लोन है और उसकी माँ ने अपनी ही माँ को जन्म दिया है। इस बात को हम समझ सकते हैं लेकिन हमारे बच्चे नहीं। दरअसल वह लड़की भी टॉमी की तरह एक क्लोन होती है। अगले दिन टॉमी का बर्थडे होता है, लेकिन बर्थडे में आने के लिए सब लोग मना कर देते हैं क्योंकि उसकी दोस्ती उस लड़की से होती है, जिस वजह से टॉमी दुखी हो जाता है। फिर रेबिका उसे लेकर बीच पर जाती है। फिर टॉमी कहता है मैंने सोचा था ये वैसी ही है। फिर जब टॉमी खेल रहा होता है तभी वहाँ उसे स्नेल दिखता है और वह अपनी मम्मी से पूछता है क्या हम इसे घर ले जा सकते हैं। तभी रेबिका कहती है कौन सा घर, यही तो हमारा घर है। अगले दिन जब वह साथ में बैठे होते हैं तभी वहाँ एक छोटा लड़का आता है और कहता है मैं तुम्हारा पड़ोसी हूँ, और टॉमी को एक नया दोस्त मिल जाता है। अगले दिन जब वह साथ खेल रहे होते हैं और तभी वो रेबिका के ऊपर चढ़ जाता है और कहता है अब मैं जो चाहूँ आपके साथ कर सकता हूँ। तभी वहाँ टॉमी का दोस्त आता है जिसे देखकर टॉमी उसके साथ चला जाता है। काफ़ी साल बीत जाते हैं और हमें दिखता है टॉमी बड़ा हो चुका है। ये बिल्कुल अपने डैड के जैसा ही दिखता है। जब रेबिका उसके रूम में जाती है तब वो देखती है उसके साथ एक लड़की सो रही है, जिसे देखकर वो दुखी होकर वहाँ से चली जाती है। जब रेबिका बाहर बैठी होती है तभी उसके पास टॉमी आता है और कहता है कि मोनिका यहाँ कुछ दिन रहेगी, वह एक अच्छी लड़की है, जब वह मेरे साथ होती है मैं बहुत खुश रहता हूँ। फिर हम देखते हैं रेबिका उन दोनों को साथ में देखकर बहुत दुखी रहती है। अगले दिन सुबह मोनिका घर के बाहर जॉगिंग कर रही होती है, जिसे देख रेबिका टॉमी के रूम में चली जाती है और उसके पास जाकर सो जाती है। जब टॉमी उठता है तब वो देख उसके साथ रेबिका सो रही है, जिसे देख वह जल्दी जल्दी अपने कपड़े पहनने लगता है। तभी वहाँ मोनिका आ जाती है और टॉमी के साथ किस करने लगती है और सेक्स करने की कोशिश करती है, पर टॉमी उसे रोक लेता है और कहता है चलो साथ में नहाने चलते हैं। अगले दिन रेबिका घर के बाहर बैठी होती है, तभी टॉमी और मोनिका वहाँ आते हैं और टॉमी अपनी मॉम के साथ मस्ती करने लगता है। मस्ती मस्ती में वह उसकी टी शर्ट के अंदर अपना मुंह घुसा देता है, जिसे देख मोनिका वहाँ से चली जाती है। फिर टॉमी भी वहाँ से चला जाता है। फिर हम देखते हैं जब वह बीच से घर वापस आते हैं तो उन्हें वहाँ एक औरत दिखाई देती है। टॉमी पूछता है ये कौन है मॉम, पर वो कुछ नहीं कहती और वहाँ से चली जाती है। दरअसल ये उसकी दादी माँ होती हैं जो पहले वाले टॉमी की माँ होती हैं। फिर वह रात को उठ के अपनी मॉम के रूम में जाता है और पूछता है वह औरत कौन थी, पर वो कुछ नहीं बताती। अगली सुबह जब वह नाश्ता कर रहे होते हैं तब टॉमी गुस्सा हो जाता है और सभी चीज़ें तोड़ने फोड़ने लगता है और कहता है मैं जानता हूँ उस औरत को। अगले सीन में टॉमी खुद को बाथरूम में लॉक कर लेता है। जब वो बाहर आता है वह देखता है मोनिका वहाँ से जा रही है। फिर वह अपनी मॉम के रूम में जाता है। तभी रेबिका उसे उसके डैड का लैपटॉप देती है जिसमें वह अपने डैड के फ़ोटोज़ और वीडियोज़ देखता है। अब टॉमी को सारी बातें पता चल चुकी हैं, जिसकी वजह से टॉमी को गुस्सा आ जाता है और अपनी मॉम का गला पकड़कर बेड पर फेंक देता है। फिर उन दोनों में बहस होती है और आखिर में वह सेक्स करने लगते हैं। उसी दिन शाम को टॉमी घर छोड़कर चला जाता है और रेबिका भी उसे रोकने की कोशिश नहीं करती क्योंकि उन दोनों को पता चल चुका है। अब इस बात का कोई मतलब नहीं है। यहीं पर मूवी का एंड हो जाता है। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में।